खबर राजसमंद से है, जहां पिछले एक सप्ताह से शीतलहर का असर नजर आ रहा है। आलम यह है कि कोहरे से हाईवे पर विजिबिलिटी केवल 50 मीटर रह गई है, जिससे भिलवाड़ा रोड पर एक बाइक अनियंत्रित होकर पलट गई, जबकि दोपहर एक बजे धूप की हल्की झलक के बाद कोहरा छटा और यातायात सुचारू हो पाया। तो वहीं लोग अपनी दुकानों के बाहर बैठकर अलाव तपते नजर आए। खबर राजसमंद से है, जहां कोरोना संक्रमण के बचाव के लिए राज्य सरकार द्वारा जारी वीकेंड कर्फ्यू की पालना के लिए Rajasthan एसपी सुधीर कुमार के निर्देशन में राजनगर के फव्वारा चौक से लेकर कांकरोली के विवेकानंद चौराहे तक पुलिस ने रूट मार्च निकाला। इस दौरान Rajsamand एएसपी शिव कुमार, डिप्टी बैनी प्रसाद मीणा, राजनगर थाना अधिकारी डॉक्टर हनुवंत सिंह सहित राजनगर और कांकरोली थाने का पुलिस जाब्ता और रिजर्व पुलिस लाइन का जाब्ता मौजूद रहा। राजसमंद में वीकेंड जनता कर्फ्यू के तहत बाजारों में कुछ जगह ही कर्फ्यू का असर देखने को मिला। आवश्यक वस्तुओं को बंद से मुक्त रखा गया था, जिसका नाजायज फायदा उठाते हुए लोग सब्जी लेने के बाहर बाजार में पहुंच गए और यहां वहां खड़े होकर अपना समय व्यतीत करते नजर आए। पुलिस अधिकारियों के निर्देश पर चौराहे पर लगे पुलिस जाब्ते ने आते जाते लोगों को रोककर कारण पूछा और उन्हें मास्क लगाने के साथ बिना कारण घूमने पर रोक टोक की। खबर बूंदी के हिंडौली से है, जहां Jaipur से कोटा जाते समय ADG विपिन पांडे हिंडौली कस्बे से गुजरे। इस दौरान उन्होंने वीकेंड कर्फ्यू का निरीक्षण किया। वीकेंड कर्फ्यू के दौरान आवश्यक सेवाओं को छोड़कर हिंडौली पूर्णतः बंद रहा। वहीं हर चौराहे पर पुलिस के जवान मौजूद रहे। ADG विपिन पांडे ने पुलिस के जवानों को हिदायत देते हुए वीकेंड कर्फ्यू की सख्ती से पालना करवाने के निर्देश दिए। बूंदी के नैनवा में वीकेंड कर्फ्यू को लेकर पुलिस प्रशासन पूरी तरह मुस्तैद नजर आया। वीकेंड कर्फ्यू के दिन जिले में सभी बाजार और व्यापारिक प्रतिष्ठान पूरी तरह बंद रहे। आपको बता दें कि कोरोना के बढ़ते ग्राफ को मद्देनजर रखते हुए Rajasthan सरकार की ओर से गाइडलाइन जारी की गई थी, जिसमें केवल आवश्यक सेवाओं को खोलने की अनुमति दी गई थी। वहीं बाजार में पूरी तरह सन्नाटा पसरा रहा। प्रतापगढ़ जिले के अरनौद थाना पुलिस ने कार्रवाई करते हुए पीपलौदा मध्य प्रदेश थाने में एनडीपीएस के मामले में वांछित अभियुक्त सोहेल उर्फ कालू को डिटेन किया है। जानकारी देते हुए अरनौद सीआई अजय सिंह राव ने बताया कि जिला पुलिस अधीक्षक डॉक्टर अमृता दुहन की ओर से चलाए जा रहे सक्रिय वांछित अपराधियों की धरपकड़ अभियान के तहत अरनौद सीआई अजय सिंह राव के नेतृत्व में टीम गठित की गई थी, जिसके तहत मुखबिर की सूचना पर पुलिस ने आरोपी को गिरफ्तार किया है।
Rajasthan में कोरोना की तीसरी लहर को लेकर सरकार की ओर से गाइडलाइन जारी की गई है, जिसमें रविवार को वीकेंड कर्फ्यू रहेगा। कर्फ्यू में केवल इमरजेंसी सेवाओं को अनुमति दी गई है। साथ ही वीकेंड कर्फ्यू के दिन प्रदेश भर के सेंचुरी और टाइगर रिजर्व और सफारी भी बंद रहेंगे, जिसका असर डीग भरतपुर में भी पूरी तरह देखने को मिला। संडे कर्फ्यू में छूट की कैटेगरी में दूध की दुकान, डेयरी बूथ, फल सब्जी की दुकानें, किराने की दुकानें खुली रहेंगी और नियमों का पालन न करने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। उदयपुर जिला सरकार की ओर से जारी कोरोना गाइडलाइन का पालन पूरी तरह किया गया, जिसमें इमरजेंसी सेवाओं को छोड़कर सभी छोटे बड़े व्यापार बंद रहे। साथ ही बेवजह आवागमन करने वाले वाहनों और लोगों पर सख्त कार्रवाई की गई। वहीं कुछ लोगों को समझाते हुए केवल हिदायत देकर भेज दिया गया और नियम का पालन करने की अपील की गई। अलवर जिले के शाहजहांपुर में कोरोना संक्रमण की तीसरी लहर को देखते हुए राज्य में प्रवेश करने वाले प्रवासियों के लिए आरटीपीसीआर Report की अनिवार्यता नियम लागू किया गया है। शाहजहांपुर थाना अधिकारी विक्रम चौधरी के अनुसार हाईवे मार्ग पर दिल्ली, हरियाणा सहित अन्य राज्यों से आने वाले लोगों के लिए आरटीपीसीआर Report लाना अनिवार्य होगा, जिसके बाद ही उन्हें शहर में प्रवेश की अनुमति मिलेगी।